jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। रांची में 11 से 15 अक्टूबर तक वाहनों की एंट्री बैन। दुर्गा पूजा को लेकर रांची में ट्रैफिक पुलिस की ओर से नई व्यवस्था की गई है। इसके तहत 11 से 15 अक्टूबर तक राजधानी में निजी और यात्री वाहनों का प्रवेश 12 घंटे तक और भारी वाहनों का प्रवेश 20 घंटे तक वर्जित रहेगा। इसके अलावा रांची शहर में पूजा को लेकर पाँच स्थानों पर अलग अलग रूट से आए वाहनों के लिए पड़ाव की सुविधा बहाल की गई है। बता दें, राजधानी में सैनिक मार्केट और चर्च कॉम्प्लेक्स, रातू रोड में new market tempo stand, doctor Zakir Hussain park, Ramgarh tracker stand और जिला स्कूल परिसर में अलग अलग क्षेत्र से आने वाले वाहनों के पड़ाव की व्यवस्था रहेगी। यूपीएससी पीटी परीक्षा कल रांची में 60 केंद्रों पर होगी परीक्षा। संघ लोक सेवा आयोग नई दिल्ली द्वारा आयोजित सिविल सेवा परीक्षा 2021 कल रविवार 10 अक्टूबर को आयोजित की गई है। परीक्षा के आयोजन को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। रांची में 60 केंद्रों पर परीक्षा आयोजित की जाएगी। बता दें, कदाचार मुक्त परीक्षा को लेकर दंडाधिकारियों के साथ साथ पुलिस पदाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। परीक्षा केंद्र पर भीड़ लगाकर विधि व्यवस्था भंग करने की आशंका को देखते हुए रांची के सदर अनुमंडल दंडाधिकारी द्वारा परीक्षा केंद्रों के 200 मीटर की परिधि में निषेधाज्ञा जारी की गई है। जैक विशेष परीक्षा का रिजल्ट जारी। जैक ने शुक्रवार को मैट्रिक, इंटर पूरक, संपूरक परीक्षा समेत आधा दर्जन परीक्षाओं का रिजल्ट जारी कर दिया है। बता दें, इनमें मैट्रिक, इंटर के अलावा इंटरमीडिएट, वोकेशनल, माध्यमा, फौकानिया व मौलवी परीक्षा का रिजल्ट है। मैट्रिक व इंटर की विशेष परीक्षा सितंबर में ली गई थी। बता दें, मैट्रिक में कुल उन्नीस हज़ार तैंतीस परीक्षार्थी शामिल हुए थे। इनमें से ग्यारह हज़ार आठ सौ नब्बे परीक्षार्थी सफल रहे हैं। सरकारी स्कूलों में कंपनी का प्रचार करने वाले गिरिडीह के डीएससी निलंबित। गिरिडीह के जिला शिक्षा अधीक्षक अरविंद कुमार निलंबित होंगे। बता दें, राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने गिरिडीह के जिला शिक्षा अधीक्षक को निलंबित करने के प्रस्ताव पर शुक्रवार को अपनी सहमति दे दी है। इधर रांची के डीएससी कमला सिंह की वित्तीय शक्ति पर लगी रोक जारी रहेगी। इस संबंध में पत्र जारी कर दिया गया है। बता दें, गिरिडीह के जिला शिक्षा अधीक्षक अरविंद कुमार का पिछले दिनों एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वह स्कूल में निजी कंपनी के सामान के बारे में बता रहे थे। शिक्षा विभाग द्वारा इसकी जांच कराई गई। इसके बाद उनके निलंबन की प्रक्रिया शुरू की गई। स्मार्ट सिटी के लिए नवंबर में होगी ई नीलामी। धुरवा में निर्माणाधीन स्मार्ट सिटी में जमीन की ई नीलामी नवंबर में की जाएगी। इसके लिए टेंडर नोटिस तैयार कर लिया गया है। बता दें, एक दो दिनों में इसका प्रकाशन कर दिया जाएगा। टेंडर जमा करने की अंतिम तिथि 25 नवंबर तय की गई है। इस बीच प्री बिड मीटिंग व एनआईटी जैसी प्रक्रियाएं पूरी की जाएगी। उसके बाद स्मार्ट सिटी में नवंबर के अंतिम सप्ताह में ही ई नीलामी कर जमीन का आवंटन कर दिया जाएगा।
पेट्रोल और डीजल की कीमत शतक के करीब पहुंचा। धनबाद में पेट्रोल और डीजल शतक बनाने को बेताब है। बता दें, पेट्रोलियम की कीमत लगातार बढ़ रही है, इसका सीधा असर बाजार पर पड़ रहा है। अब पेट्रोल की कीमत अंठानवे पॉइंट जीरो एक रुपये प्रति लीटर, वहीं डीजल की संतानवे पॉइंट एक पाँच रुपये प्रति लीटर पहुंच गई है। बता दें, नई कीमत शनिवार की सुबह छः बजे से लागू है। पेट्रोल में 28 पैसे और डीजल में 36 पैसे की वृद्धि की गई है, जबकि पिछले एक माह में पेट्रोल एक रुपया छिहत्तर पैसा प्रति लीटर और डीजल तीन रुपया तिरपन पैसा प्रति लीटर की वृद्धि हो गई है। बीसीसीएल कर्मियों को बहत्तर हज़ार पाँच सौ का बोनस। बीसीसीएल ने अपने कर्मियों को बोनस का भुगतान कर दिया है। बता दें, केंद्रीय स्तर पर सभी कर्मचारियों के खाते में शुक्रवार शाम तक एक मुश्त रकम भेज दी गई। मुख्यालय कोयला भवन एजे एरिया समेत कुछ एरिया के कर्मचारियों के खाते में भी पैसे आ गए हैं। वहीं क्षेत्रीय स्तर पर शत प्रतिशत को शनिवार तक पैसे मिल जाने की संभावना है। पंचायत सचिव और हाई स्कूल शिक्षक के पद पर कब होगी नियुक्ति? High court. झारखंड high court के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने गैर अनुसूचित जिलों के हाई स्कूल शिक्षक और पंचायत सचिव पद पर नियुक्तियों को लेकर दायर विभिन्न याचिकाओं पर शुक्रवार को सुनवाई की। इस दौरान प्रार्थी व राज्य सरकार का पक्ष सुनने के बाद अदालत ने राज्य सरकार को शपथ पत्र दायर करने का निर्देश दिया। कार्मिक विभाग द्वारा 6 अक्टूबर को जारी पत्र को शपथ पत्र में देने को कहा है। बता दें, शपथ पत्र में यह बताने को कहा गया है कि गैर अनुसूचित ग्यारह जिलों में सरकार का क्या स्टैंड है और कब तक नियुक्ति होगी। झारखंड में पचहत्तर करोड़ की ठगी। विश्वामित्र इंडिया परिवार कंपनी पर लुभावने वादे कर लाखों निवेशकों से करोड़ों रुपए की उगाही कर फरार होने का आरोप। बता दें, कंपनी ने झारखंड में करीब पचहत्तर करोड़ रुपए की ठगी की है। दूसरे राज्यों में भी हजारों निवेशकों से करोड़ों की उगाही की। अब जब जांच को लेकर सीबीआई ने पीड़ित निवेशकों से कागजात इकट्ठा करने के लिए कई स्थानों पर कैंप लगाया तो भुक्तभोगी एजेंट और निवेशक पक्ष रखने के लिए आए ही नहीं। झारखंड में सात दिनों तक होगी बिजली संकट। झारखंड बिजली वितरण निगम के निदेशक और झारखंड ऊर्जा संचरण निगम के एमडी के के वर्मा ने कहा है कि बिजली को लेकर फिलहाल पूरे देश में हालत खराब है, राष्ट्रीय आपदा की स्थिति है। आने वाले सात दिनों तक बिजली संकट का सामना करना पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि इस बार काफ़ी बारिश हुई है, जिस कारण कई कोयला खदानों में पानी भर गया है। यदि कोयला है तो वह गीला हो चुका है। इस कारण देश भर के कई पावर प्लांट में क्षमता से कम बिजली का उत्पादन हो रहा है। इस देशव्यापी संकट का असर झारखंड में भी पड़ा है।
गुमला में छः करोड़ की लागत से बनेगी दस किलोमीटर सड़क। गुमला शहर के केओ कॉलेज से लेकर करमडीपा भाया बरिसा टोंगरी असनी होते हुए लोहरदगा रोड तक 10 किलोमीटर पक्की सड़क बनेगी। बता दें यह प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना से बनेगी। 10 किलोमीटर सड़क बनाने है, लागत करीब छः करोड़ रुपए है। बता दें गुमला विधायक भूषण तिर्की की मांग के बाद झारखंड सरकार ने सड़क की अनुशंसा कर भारत सरकार से स्वीकृति देने की मांग की है, जिससे सड़क का काम जल्द शुरू हो सके। एनटीपीसी चालीसवीं सीनियर नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप में झारखंड महिला टीम ने रजत जीता। झारखंड की रिकवरी आर्चरी टीम ने शानदार प्रदर्शन जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में टाटा स्टील व झारखंड आर्चरी एसोसिएशन की मेजबानी में चल रही एनटीपीसी चालीसवीं सीनियर नेशनल आर्चरी चैंपियनशिप में शनिवार को दो पदक अपने नाम किए हैं। बता दें झारखंड की महिला रिकवरी टीम ने रजत पदक और पुरुष टीम ने कांस्य पदक अपने नाम किया है। रेलवे स्टेशन पर व ट्रेनों में बिना मास्क के ही दिख रहे यात्री। भारतीय रेलवे ने फेस्टिवल सीजन को ध्यान में रखते हुए सख्त कदम उठाते हुए रेलवे स्टेशन या ट्रेन में फेस मास्क न पहनने वालों से पाँच सौ रुपये जुर्माना भरने के प्राविधान को 16 अप्रैल 2022 तक जारी रखने का निर्णय लिया है। लेकिन रांची रेलवे स्टेशन में कई यात्री कोरोना प्रोटोकॉल के प्रति लापरवाह बरतते नजर आ रहे हैं। बता दें यह लापरवाही कहीं भारी न पड़ जाए। दुर्गा पूजा को ध्यान में रखते हुए सुरक्षा की दृष्टि से शाम को स्टेशन परिसर और विभिन्न ट्रेनों में शुक्रवार को डॉग स्क्वाड द्वारा जांच अभियान चलाया गया। जीतराम मुंडा के मुख्य आरोपी से पूछताछ। भाजपा नेता जीतराम मुंडा हत्याकांड का मुख्य आरोपी मनोज मुंडा को आज पुलिस जेल भेजेगी। बता दें हत्या के चौदह दिन के बाद रांची पुलिस ने 6 अक्टूबर को सिविल कोर्ट परिसर में मनोज मुंडा को गिरफ्तार किया था। इसके बाद से पुलिस लगातार उससे पूछताछ कर रही है। बता दें पूछताछ में मनोज मुंडा हत्या के पीछे कई वजह बताए हैं। मनोज मुंडा ने बताया कि उसका दूसरा मुंडा से पिछले छः से सात वर्षों से विवाद चल रहा था। विवाद तब गहरा गया जब दो एकड़ जमीन को लेकर दोनों फिर आमने सामने आ गए। पहले से खार खाए मनोज मुंडा ने तय कर लिया कि हर हाल में जीतराम मुंडा को ठिकाने लगाना है। कस्तूरबा गांधी और झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय में आठ सौ अड़तीस सीटों पर नामांकन। रांची उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय और झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय में नामांकन को लेकर जिला स्तरीय समिति की बैठक हुई। बैठक में विधायक बंधु तिर्की, सांसद विधायकों के प्रतिनिधि, जिला शिक्षा अधीक्षक, जिला शिक्षा पदाधिकारी, प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी, कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय के वार्डन उपस्थित थे। बता दें बैठक में कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय, झारखंड आवासीय विद्यालय बालिका विद्यालयों के कक्षा छः में नामांकन के लिए प्रखंडवार चयनित सूची पर विचार विमर्श किया गया। समिति ने विभिन्न प्रखंडों से आए आठ सौ अड़तीस बालिकाओं की सूची का अनुमोदन किया।
झारखंड मौसम विभाग के अनुसार शनिवार को राजधानी रांची में सुबह सात बजे आसमान साफ रहा। बता दें तेज धूप खिली हुई है। शहर में आर्द्रता का स्तर नवासी प्रतिशत है। हवा नहीं चलने के कारण लोगों को हल्की उमस और गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग के अनुसार आज दिन में रांची का मौसम मुख्य रूप से साफ रहेगा। दोपहर बाद आसमान में हल्के बादल दिख सकते हैं। वहीं शहर में अगले तीन दिनों तक बारिश होने की संभावना नहीं है। इसके साथ ही रांची के तापमान में कोई खास बदलाव की भी संभावना दिख नहीं रही है। गणतंत्र दिवस परेड के लिए चयन शुरू। रांची विश्वविद्यालय की एनएसएस इकाई की ओर से पूर्व गणतंत्र दिवस समारोह परेड के लिए चयन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके तहत शनिवार को विश्वविद्यालय के दीक्षांत मंडप में विश्वविद्यालय के सभी कॉलेजों के एनएसएस स्वयंसेवकों ने भाग लिया। बता दें एनएसएस समन्वयक डॉक्टर ब्रिजेश कुमार ने बताया कि चयनित स्वयंसेवक पूर्वी क्षेत्र के चयन शिविर में हिस्सा लेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप प्रतिदिन शाम पाँच बजे इस वीडियो को देखना ना भूलें। Thank you.